साइंस और टेक्नोलॉजी की दुनिया में आप सभी का स्वागत है। आज इस video में हम आपको बताने जा रहे हैं कुछ modern agriculture machines के बारे में, जिन्हें देखकर आप पूरी तरह से हैरान रह जाएंगे। video को शुरू करने से पहले अगर चैनल पर आप नए व्यूअर हैं तो फट से नीचे दिए गए Subscribe के लाल बटन को दबाकर चैनल को Subscribe जरूर कर लें और बगल वाली बेल की घंटी को भी दबा दें। तो चलिए शुरू करते हैं video को। Number five, forage harvester. ये है Forage harvester. ये एक काफी एडवांस चारा काटने की मशीन है। भारी मात्रा में चारा काटने के लिए इस Forage harvester का इस्तेमाल किया जाता है। चारा काटने के साथ ही ये मशीन इसे प्रोसेस करके साथ चल रही ट्रॉली में एक थ्रोविंग आर्म के जरिए इकट्ठा करती जाती है, जहां से इन ट्रॉलीज को डायरेक्ट ट्रांसपोर्टेशन के लिए भेज दिया जाता है। Number four, cotton harvester. ये है Cotton harvester. भारी मात्रा में Cotton harvester के लिए इन एडवांस मशीनों का इस्तेमाल किया जाता है। ये मशीनें काफी सफाई से Cotton के पौधों से Cotton को अलग कर लेती हैं और इसके बाद ये मशीन जमा हुए Cotton की बेल्स बना देती हैं। फिर इन बेल्स को tractor के जरिए एक जगह इकट्ठा किया जाता है। फिर यहां से इन्हें डायरेक्ट प्रोसेस के लिए भेज दिया जाता है। Number three, bales wrapping. ये है बेल्स wrapping, मवेशियों के चारे को सुरक्षित रखने की एक शानदार प्रोसेस। मशीनों के द्वारा घास की इन बेल्स को प्लास्टिक फर्म में रैप किया जाता है ताकि इन्हें लंबे समय तक सुरक्षित रखा जा सके। ऐसा करने से इन घास की बेल्स को बारिश और सनलाइट से खराब होने से बचाया जा सकता है ताकि घास को लंबे समय तक सुरक्षित रखा जा सके और जरूरत पड़ने पर जानवरों को दिया जा सके। Number two, field ploughing. ये है फील्ड ploughing. नई फसल उगाने से पहले tractor द्वारा खेतों की जुताई की जाती है, लेकिन अगर जुताई भारी मात्रा में करनी हो तो जरूरत होती है इन भारी भरकम और पावरफुल ट्रैक्टर्स की, जो कि कई हेक्टेयर्स जमीन को महज कुछ ही घंटों में खोद सकते हैं। ये अकेला मॉन्स्टर tractor दस छोटे ट्रैक्टर्स की जितनी खुदाई एक बार में कर सकता है और इस tractor का नाम है big bud tractor. Number एक, Flame weeding. यह है Flame weeding. Flame weeding का इस्तेमाल नई फसल उगाने से पहले किया जाता है, क्योंकि फसल काटने के बाद खेतों में उनके अवशेष और कई तरह के छोटे-मोटे पौधे और झाड़ियां रह जाती हैं। उन्हें पूरी तरह से खत्म करने के लिए Flame weeding process के जरिए उन्हें जलाकर नष्ट किया जाता है ताकि नई फसल को एकदम फ्रेश सरफेस मिले और नई फसल के साथ कोई अनवांटेड पौधे और झाड़ियां ना उगे। दोस्तों, आपकी इन modern agriculture machines के बारे में क्या राय है और आपको क्या लगता है भारत में भी ये मशीनें होनी चाहिए? अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और video पसंद आई हो तो video को लाइक और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा।
ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोज के लिए हमारे चैनल को भी Subscribe करना ना भूलें। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, खुश रहिए और मुस्कुराते रहिए।